हलो वीवर्स डेवी हिल टिप्स में आपका हादिक स्वागत है दोस्तों आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे बताय हुए टिप्स आपको तुरंत मिल जाए और साथी बेल आइकॉन को क्लिक करें हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आज मैं आपको बताऊंगी अश्वागंदा और दूद कौन पियें और इससे क्या फाइदा होता है दोस्तों अश्वागंदा आयुर्वेदिक चिकित्सा में प्रयोग किया जाने वारा एक महत्वपून जड़ी बुटी है जो की इसके कई फाइदे हैं जिसे की हम सब जानते हैं आज हम आपको ये बताएंगे की अश्वागंदा और दूद कौन पियें और इससे क्या फाइदा होगा पहला है दिल और दिमाग की कमजोरी के लिए दोस्तों अश्वागंदा और दूद से दिल के धर का नियमित और मजबूत होती हैं दिल और दिमाग की कमजोरी को ठीक करने के लिए एक चमच अश्वागंदा चूण सुभा शाम एक कप गर्म दूद से लें गर्भधारन के लिए अश्वागंदा का चूण गाय के घी में मिलाकर मासिक धर्मस्नान के पश्चात प्रती दिन गाय के दूद या फिर ताजे पानी के साथ एक चमच महीने भर तक नियमित सेवन करने से स्त्री निक्षित्र तोर पर गर्भधारन करती हैं अथवा अश्वागंदा की जड़ के काड़े और लुगदी में चौगुना घी मिलाकर पकाकर सेवन करने से भी स्त्री गर्भधारन करती हैं वात रोग के लिए अश्वागंदा और मीथी की समान मात्रा और इच्छा नूसाल गूर मिलाकर रजगुले के समान गोलियां बना ले और सुभाशाम एक एक गोली दूद के साथ खाने से वात रोग खत्म हो जाता है नपुन सकता के लिए सफेद मुस्ली और अश्वागंदा और शतावार कौँच के बीच को बराबर मात्रा में पीस कर इस का चूर न बना ले और लगातार दो महीने तक सुभाशाम एक चमच इस मिक्षन का गुनगुने मीठे दूद के साथ खाईए दो महीने के अंदर अंदर आपकी नपुन सकता की बीमारी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी दोस्तों मजबूत हड़ियों के लिए शरीर पहले के मुकाबले काफी ज्यादा मजबूत एवं पावरफुल हो जाता है दोस्तों मैं आपको अश्वगंधा के और भी फैलों के बारे में बताऊंगी अश्वगंधा और बहेडा को पीस कर चूर्न बना नीचे और थोड़ा सा गूर मिला कर इसका एक चूर्मश टी स्पून गुंदने पानी के साथ सेवन करिए श्वगंधा और बहेडा से दिल की धरकन नियमित और मजबूत होती है श्वगंधा से शरीर पर कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ता है ये रोग प्रतीरोदक शमता को बढ़ाती है और बुद्धी का अवकास भी करती है श्वगंधा में अंटी एजिंग, अंटी टियूमर, अंटी स्प्रेस तथा अंटी ऑक्सिडेन के गुन भी पाय जाते है अश्वगंधा का चूर्ण को शहद एवं घी के साथ लेने से श्वास रोगों में फैदा होता है और दर्द निवारक होने के कारण बदन दर्द में लाब मिलता है समान माता में अश्वगंधा, विधारा, स्वांट और मिक्ष्री को लेकर बारिक चूर्ण बना लीजिए अश्वगंधा की जड़ के चूर्ण का सेवन एक से तीन महीने तक करने से शरीर में ओज, स्प्रूती, बल शक्ती तथा चेतना आती है विर्य रोगों को दूर करके शुकरानों की वृद्धी करता है साथी कामों तेजना को बढ़ाता है और तथा पाचन शक्ती को भी सुधाता है दोस्तों अश्वगंधा की जड़ का चूर्ण सेवन तीन महीने तक लगातार सेवन कने से कमजोर बच्चा, बड़ा, बुज़ुर्ग, स्त्री आफे, पुरुष सभी की कमजोरी दूर होती है शुस्ती स्फूरुती आती है, साथी दोस्तों चेहरे तवचा पर कांती यानि की चमकाती है शरीर की कमियों को पूरा करते हुए, धातों को पुरुष्ट करके अस्पेश्यों को सुसंटित करके शरीर को गटीला बनाता है, लेकिन दोस्तों इससे आपका मुटापा नहीं आता अश्वगंदर की जड़ का चुन, दूद याफे घी के साथ लेनी से निद्रा लाता है, तथा शुकरानों की वृध्धी करता है यदि कोई वृध्ध व्यक्ति शर्द क्षत्रू में इसका एक महा तक सीवन करता है तो उसकी मास मज्जा की वृध्धी और विकास होकर वो युवा जैसा हलकावा चुस्त महसूस करने रखता है अश्वगंदा के चुन को शहर के साथ चाटने से शरीर बलवान होता है हाई बलड प्रिशर के लिए 10 ग्राम गिलोए चुन, 20 ग्राम सुरद मुखी बीच का चुन, 30 ग्राम अश्वगंदा जड़ का चुन और 40 ग्राम मिक्षरी लेकर इन सब को एक साथ मिला लें और शिशे के जार में भर कर रख लें और एक एक की स्पून दिन में 2-3 बार पानी के साथ सेवन करें, हाई बलड प्रिशर में लाब होगा दोस्तों समानी चेतावनी ये है कि गर्म प्राकुरूती वालों के लिए अश्वगंदा का अधिक मात्रा में उप्योग हानिकारक होता है और कोई भी आयूर्वेदिक औशदी तीन महीने तक नियमिच सेवन के बाद 10-15 दिन का अंतराल लेकर दोबारा फिर से शुरू कर सकते हैं आपको कोई वीमारी ना हो तो भी अश्वगंदा का तीन महीने तक नियमिच सेवन के आजा सकता है इससे आपकी शारी रिक्षमता बढ़ने के साथ साथ सभी उप्त बीमारियों से मिजात भी मिल जाती है थैंक्स पर वचिंग दिस वीडियो ब्लीज लाइक शर और सब्सक्राइब अब चनल थैंक्यू बाइ